दोस्तों जियो फाइनेसल सर्विस की बात के तो कंपणी ने कौर्टर फोर के रिजल को डिकलियर कर दिया रिजल काफी अच्छा है अभी वीजनेस की सुरुआ तो उसके पहले जो आकड़े है वो उत्सा वर्दक है यहाँ पर इन सारी बातों को समझने की खुश्यस करेंगे साथ में बाजार के लिए क्या रिजनीती हो सकती है मंड़े के दिन कल अब आप देखी सकते हो एफ़ई का रुजान कैसा है बाजार को लेकर और डियाई का इन सारी बातों को इस वीडियो के मादब से डिसकस करेंगे लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेला इकॉन दबा दीजिए ताकि जबीने विडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले विडियो पसंद आए तो लाइक से जुरू किजिए चलो फ्रेंड्स विडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त एस भी दवे और हमारे अपने चैनल ऑनलाइन कमाई में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो सबसे पहले अगर हम निप्टी फाइनेंसल सर्विस की बात के लिए तो फ्राइडे को 21,385 के स्टर पे क्लोजिंग थी 159 पॉंट की गिराउट हुई थी यानि 0.74% गिरा निप्टी फाइनेंसल सर्विस तो बाजर में गिराउट का माहुल था काफी जाला और यह देख तो इसका जो वजब बन रही है वो है FIA FIA जबरदस ब 318 करोड की बिक्वाली की है तो उनकी जो बिक्वाली का आकड़ है वो 3408 करोड निगेटीव है और पिछले पांच ट्रेडिंग सेसन से देखे तो बिक्वाली बहुत जबरदस हो रही है और यह गिराउट काफी बड़ी है लग भग 2500 3,000 करोड की बिक्वाली हर दिन हो र की तरब से या पर फ्राइडे को देखेंगे उन्होंने 14,475 क्रोड का फ्रेश इंवेस्टमेंट किया सामने 10,118 क्रोड की बिक्वालिक कि तो उनकी जो खरिदारी है वो 4356 क्रोड पॉजिटिव है तो बले ही बादर में गिराउट हुई लेकिन इसका फाइदा उटा के डि की बात करें तो 38,239 के इस्तर पे 0.40% की तेजी थी S&P500 की बात करें तो 5,099 के इस्तर पे 1.02% की सांधार तेजी थी और NASDAQ कमपोजिट में तो जबर 10 तेजी देखनों को मिली 15,927 के इस्तर पे 2.03% की बंपर तेजी देखनों को मिली रजल 2,000 इंडेक्स की बात करें तो 2,002 के इस्तर के आस्परस क्लोजिंग थी 1.05% की सांधार तेजी और NYSE कमपोजिट की बात करें तो 17,723 के इस्तर पे 0.18% की तेजी सबी इंटर्णेसल मार्केट ग्रीन में क्लोजिंग दिया हो काफ़े अची तेजी के सांध क्लोजिंग दिया है जो सिगनल है कि मंडे को मारे बाज़ार में भी शुरुआत अच्छी हो सकती है पॉजटिव शुरुआत हो सकती है अब जी ओ फानेसल सर्विस की बात के बात तो 22 अपरिल को स्टॉक 381 परसं 2 पश्ञे की सांधर थेजी बनी तरीज अपरेल को स्टॉक आगया 387 परस फास 1.4 परसं की देजी के साथ 24 अपर्ल कोिक दियां कि state wind और जेखें अच्छा है अब यहां पे बजाज फाइनेंस सामने जीओ फाइनेंस सर्विस कौन सा स्टोक है जो कौटर फोर के बाद खरीदारी किये जा सके बजाज फाइनेंस की बात को इस बार डबल डिजिट में दिखाई में ग्रोथ और प्रॉफिट भी काछे इंट्रेसट इंकम में भी यरन बेसी प्रॉफिड हुई है अगरे आज पार ऑके प्रॉफिट बगात सकते हैं अब देखें बजाज फाइनेंस ने अपना जो रिजल्ट है 25 अप्रेल को डिक्लेर किया और इसके बाद में गिरावट हुई 7.73% की इस रिजल्ट के बाद और श्टॉक 6729 के आसपस हैं और यहां पर देखें तो जीओ फाइनेंस ने 19 अप्रेल को अपना रिजल्ट में जीओ फाइनेंसर सर्विस की बात के तो यहां पर देखें जो 6% की कॉर्ट और कॉर्ट बेसिस पे जम देखना को मिल रही है प्रॉफिट के अंदर जो 310.6 क्रोड के आसपस रहें रिवेन्यू में भी 1% की इंक्रीज देखना को मिलें कॉर्ट और को बेसिज़ों 418.1 क्रोड के असपस रहें पिछले कॉर्ट में 430.6 क्रोड के आसपस था नेट इंटरेस इंकम में भी देखें तो 4.5% की वर्धी देखना को मिलें कॉर्ट और को बेसिस पर जो 269 क्रोड के पिछले बार था जो इस बार 281 को क्रोड के आसपस रहें प्री प्रोविजिंग पिछली बार ये 350 कोड़ का बजाज फाइनेंस की बात कि यहाँ पर नेत प्राफिट में 21% के लिए 3725 कोड़ के असपस रहे नेट इंट्रेस इंगम्में 28% के लिए 8013 कोड़ की आसपस रहे जो पिछले साल से हम कौने 524 कोड़ के असपस नेट इंट्रेस्स मार्जिन देखे तो उसमें 21 परसेंट की बेसिस पॉइंट की अब गीर आउट देखना को मिली है अब जी यो फाइनेसर शर्वीस और बजाज फाइनेस की बात के इनके कुछ पॉइंट भी और कुछ इनकी कमजोरिया भी है जैसे कि जी फाइनेसर की बात इसकी इंप्रेसिव परफॉर्मेस हिस्ट्री है जी फाइनेसर शर्वीस की बात देखे इनके पास एक एग्रेसिव ग्रोथ प्लान है रिसेंटली इनों ने एक एग्रिमेंट साइंग के साथ मिलके और दोनों मिलके आप देखें 50-50 परसंग की जॉइन वेंशर के मादिम स ब्रोकिंग बीजनस में उतर चुके है तो लॉंग टर्म के देखें से के हिसाब से दोनों स्टॉक काफी अच्छे है और इनको खरीदारी करनी चीए अब यहां पर दोनों के बीच में कंपेर करके कौन सा खरीदा चीए तो आप देखें तो पेस 360 के अमित गोईल का कहना है कि यहां पर बजाज फाइनस और जियो फाइनस को अगर हम कंपेर करें तो जियो फाइनसल के जो मजबूत सपोर्ट है आप देखें तो जो इसका बैक है वो रिलाइनस इंडेस्टी जो एक राइजिंग इस्टार है और जिस तरसे तेजी से अपने कारुबार में आगे बैटर लग रहा है अब दुसरी तरफ आप देखें तो इनकरेट कैपिटल के जिगनेश साहिल का कहना है कि अभी जियो फाइनसल ने अपने वीजनस की देखें सुरुवात की है अभी उसकी परफॉर्मस को हमें जज करना है देखना है तो अभी फिलाल इसके बारे में कु इची ग्रोध संभावना तो है मेनेजमेंट का ट्रेक रिकॉर्ड काफी अच्छा है और आने वाले समें संभावना भी पॉजिटिव है तो हम यहां पर बजाज फाइनस में एड़ की टार्गेट देरें 9000 के टार्गेट के साथ में खरीदारी कर सकते हैं मेहता एक्यूट इसमें भी आप देखें तो चार्ट पैटन स्ट्रक्चर मजबूत दिखाए दे रहा है और यह चेहजार से चेहजार दोस्तों के आसपास अगर आप इसमें खरीदारी करें करेंट लेवल पर देखें तो अरवर का कहना है कि यहां पर 8-10% के गिरावट के बाद डौन साइ अब यहां पर गौर करने वाली बात है कि जो रिस्क ले सकता है उसके लिए जियो फाइनेसल में निवेस का मौका अच्छा बन रहा है कि इसके पीछे वज़े की बजाज फाइनेस अपनी जो भी पोटेंशल दिखा चुका है उसकी सारी की सारी रन निती पता है लेकिन जि कोई भी इंवेस्मेंट करने से पहले अपने फाइनेसल एडवाईजिस बढ़ाई ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें क्योंको मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल परपज के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए लाइक से जो की जो चैनल को सब्सक्राइब कर द कीजिए थैंक यू फ्रेंड